जुझाँ मा के चले जाने से पहले जानवी कपूर को डर सता रहा था और वो डर था अपनी मा के लिए इसी के चलते जानवी कपूर ने बॉनी कपूर को दुबई भेजा था आपको बता दें कि श्री देवी आज तक विदेश के किसी भी टूर पर अकेली नहीं गई थी जब जब श्री देवी अपने फिल्म की शूटिंग करने जाती थी तब तब उनके साथ बॉनी कपूर के दोस्त की पतनी हुआ करती थी जिससे बॉनी कपूर को चंता नहीं रहती थी लेकिन इस बार श्री देवी दुबई में अकेली थी यूँ तो कहा जा रहा है कि उनके साथ उनकी बेहन थी लेकिन ये खबर बिलकुल गलत है श्री देवी के साथ उस समय उनकी बहन नहीं थी श्री देवी उस वक्त अकेली थी जिसके बाद जानवी को ये लगा कि अगर माँ अकेली रही तो वो अपने जरूरी डॉक्यमेंट्स खो सकती हैं जिहां श्री देवी को भूलने की आदत थी और जानवी को इसी बात कर डर था कि श्रीदेवी दुबई में कोई जरूरी डॉक्यूमिन्ट ना भूल जाे जिसके बाद जानवी ने अपने पिता से कहा कि आप मां को दुबई जाकर सर्प्राइज दो आपको बता दे कि श्री देवी ने दुबई से बॉनी को फोन भी किया था और उनसे कहा था कि मुझे आपकी बहुत याद आ रही है जिसके बाद बॉनी ने ये पक्का इरादा बना लिया कि अब वो श्री देवी को दुबई जाकर सर्प्राइस देंगे Final Cut News Desk